मध्य प्रदेश में पूर्व केंद्रिय मंत्री जियोतिरा दित्य सिंधिया के भाजपा में शामिल होने पर प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष कुल्दीप राठोर ने निशाना साधा है कुल्दीप राठो ने इसे अवसरवाद और स्वार्थ की राजनीती बताते हुए कहा कि सिंधिया ने राज्य सभा के उमिद्वारी हासिल करने के लिए ये विश्वास कहात किया है उन्होंने कहा कि किसी के जाने से पार्टी की गतिविध्या नहीं रुपती देखिए ये सरसर अवसरवाद की राजनीती है और एक ऐसा व्यक्ति जिसको इस पार्टी ने मान प्रतिष्टा दी हो ऐसा व्यक्ति जो केंदर में तीन बार मंत्री रहा हुए अभी वो पिछला चुनाव जो है हारे और उसके बाद उन्हें जो उन्हें स्वार था वो मुझे लगता उन पे हावी हो गया और खाली राजय सभा की उमीदवारी हासिल करने के लिए जो है उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी को छोड़ा उससे कोई फार्ट नहीं पढ़ता कॉंग्रेस पार्टी में लोग आते है लेकिन संगठन आगे बढ़ता है व्यक्ती बढ़ा नहीं होता संगठन बढ़ा होता है तो मेरा यह मानना कि इससे कोई फर्क पढ़ने वाला नहीं है ब्यूरो रिपोर्ट सिटी चैनल शिम्ना